नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी निकल के आ रही है बिहार राज्य से, खास करके युवाओं के लिए। तो खुशखबरी क्या है, आइए मैं आपको बता दूं। पाँच हज़ार नौ सौ नब्बे पदों पर नगर विकास विभाग व नगर निकायों में की जाएगी नियुक्तियाँ, और टोटल जो है सूबे में नौ हज़ार पदों की होगी बहाली। तो नौ हज़ार पदों पे बिहार सरकार जल्द ही बहाली लेने वाली है। तो इसके लिए आप लोग तैयार हो जाइए। मैं सारा डिटेल आपको वीडियो के माध्यम से शेयर करते रहूँगा। और अभी जो जो है इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर कर दूँ, तो आइए करके देखते हैं क्या है। थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप, आप इसको अच्छे से देख सकें। तो देखिए इसमें क्या है, सूबे के युवाओं के लिए खुशखबरी है, बिहार में नौकरियों की बहार आने वाली है। तो ये देखिए बहुत ही दिनों से बेरोज़गारी का ऐसा चल रहा है, कुछ भी वैकेंसी नहीं है उस तरह से, खास करके बिहार राज्य में। तो ये नौ हज़ार पदों पर बहाली होगी। इन पदों के सृजन पर राज्य कैबिनेट की मंजूरी मिल चुकी है। तो ये देखिए नौ हज़ार ये पद हो गए आने वाले दिनों में। साथ में आपके sachivalay sahayak के पाँच हज़ार लगभग आने वाले हैं, और, और भी थोड़े थोड़े कुछ कुछ हैं। तो आप लोग थोड़ा इंतज़ार कीजिए और तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। तो इंतज़ार मत कीजिए कब ये वैकेंसी आएगी। अगर चुनाव है, आचार संहिता लगने से पहले अगर ये आ जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो ये उसके बाद आएगी, तो दो महीने बाद या तीन महीने बाद ही सही, पर ये आएगी ज़रूर। तो इसके लिए आप लोग अभी से लग जाइए, सीट में काफ़ी अच्छा है। तो देखिए इसमें जो सबसे ज़्यादा है पाँच हज़ार नौ सौ साठ पदों पर, वो किस विभाग में है? तो नगर विकास विभाग और नगर निकायों में। और जबकि दो हज़ार अड़सठ पदों पर इंजीनियरिंग पॉलिटेक्निक कॉलेजों में नियुक्तियाँ होगी। तो ये भी बहुत अच्छी बात है। टीचर की वैकेंसी जनरली इधर आ नहीं रही कॉलेजों से, बहुत सारे ग्रेजुएट जो है इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, ना ही उनके लिए जॉब आ रही है, ना ही टीचर टीचिंग के फील्ड में कोई जॉब आ रही है। तो ये अभी दो हज़ार के लगभग पदों का सृजन किया गया है, तो ये बहुत ही अच्छी खबर है। आइए और देख लेते हैं इसमें क्या होगा। जल्द ही इसका आदेश जारी कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में कुल उनचास प्रस्तावों पर सहमति दी गई है। कैबिनेट के बाद बैठक के बाद कैबिनेट सचिवालय के प्रधान सचिव संजय कुमार ने बताया कि नगर विकास नगर निकायों को सौंपे गए कार्यों के निष्पादन के लिए पाँच हज़ार आठ सौ तेरह पद और नगर एवं आवास विभाग के तहत प्लानिंग एरिया अथॉरिटी कार्यों के संचालन के लिए एक सौ सैंतालीस पदों का सृजन होगा।
इसी प्रकार राज्य के सोलह जिले, ये सब राज्य हैं जिनमें भी पॉलिटेक्निक कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज है, उसमें आपके लगभग दो हज़ार या उससे अधिक, जो कि यहाँ पे देखिए दिया गया है बीस सौ अड़सठ, ये आपके टीचिंग का होगा, इंजीनियरिंग कॉलेज और पॉलिटेक्निक। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत दिनों से इस तरह की वैकेंसी के इंतज़ार में थे जो ग्रेजुएट है इंजीनियरिंग, उन लोग के लिए बहुत अच्छा। और ख़ास करके मैं अभी से बता देता हूँ, जो सिविल सिविल डिपार्टमेंट के हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि जो मैक्सिमम पोस्ट रहेगा वो उनके लिए ही रहेगा। और भी साथ में बिहार में और भी जो वैकेंसी आ रही है इस तरह से डेवलपमेंट से जुड़े हुए, उसमें भी सिविल वालों के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी निकल के आएगी। तो अभी से आप लोग लग जाइए तैयारी में, थोड़ा टाइम लगे बट ये वैकेंसी आएगी ज़रूर। साथ में ही आपके ये sachivalay sahayak की वैकेंसी आएगी, जो लगभग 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 आपका सारा जोड़कर उसमें पाँच हज़ार की टोटल रहेगी। तो ये नौ हज़ार इधर हो गए और प्लस पाँच हज़ार, तो अपन चौदह हज़ार। तो ये बहुत ही अच्छी मानी जाएगी, अच्छी क्वांटिटी है। इतना सीट अगर आती है तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत लोगों को इससे रोज़गार मिलेगा। आइए और इसमें देख लेते हैं। साथ में ही देखिए एक और है, राज्य पथ विकास में पचास पद सृजित होंगे और इसके अलावा विभिन्न न्यायालयों में पाँच सौ पचपन अस्थायी पदों पर डाटा एंट्री ऑपरेटर के सृजित होंगे। तो ये अस्थायी है, मतलब ये आपका अस्थायी बोलने का मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ही होगा, फिक्स नहीं होगा। तो 500 पद उसके हैं। तो ये था आपका आ, ये जो अभी घोषणा की गई उनचास प्रस्तावों को जो पारित किया उसे। और एक चीज़ और यहाँ पे देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा जूम कर कर, ये क्या खबर है, ये है आपका सहायक अभियंताओं की नियुक्ति कौन करेगा, तो ये देखिए ये बहुत ही अच्छी बात है, bpsc करेगी। और किस प्रकार से करेगी, तो सहायक अभियंताओं की नियुक्ति अब बिहार लोक सेवा आयोग मतलब कि bpsc के माध्यम से परीक्षा के आधार पर होगी। और किस तरह की परीक्षा होगी, तो ये वस्तुनिष्ठ मतलब ऑब्जेक्टिव प्रश्नों पर अभियंताओं का चयन करेगा। पथ निर्माण विभाग इस प्रस्ताव को कैबिनेट ने स्वीकृति दी, जिसमें कहा गया कि अन्य विभागों में भी इसी तर्ज पर सहायक अभियंताओं की नियुक्ति होगी। तो बहुत ही अच्छी बात है, bpsc लेगी तो हम लोग bpsc पे थोड़ा भरोसा कर सकते हैं। ऐसे बाकी में तो बिहार में थोड़ा ही चलती रहता है और अदर राज्य में भी है, तो वो सब निगेटिव बातों को नहीं देखना हम लोग को। हम लोग को देखना है कि जो फोकस करना है पॉजिटिव में जाना है, निगेटिव चीज़ों को नहीं देखना है। तो यहाँ पे देखिए और क्या है, बिहार में अभियंत्रक सेवा वर्ग टू भर्ती नियमावली दो दो सौ दो हज़ार उन्नीस मंजूर की। तो ये नियमावली क्या है, मैं इसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा।
तो यहाँ पे जो टोटल था आपका पोस्ट मैंने उसको बता दिया, फिर यह सहायक अभियंताओं की नियुक्ति कौन करेगा वो भी बता दिया। और साथ में यहाँ पे देखिए हाईलाइटेड करके लिखा गया है कि पचास पद सृजित किए जाएंगे राज्य पथ विकास निगम में। तो ये जहाँ तक मुझे लगता है ये सिविल वालों के लिए बहुत ही ए, ए, मतलब इम्पोर्टेंट है। बेसिकली उन्हीं लोग के लिए रहेगा, कंस्ट्रक्शन से भी जुड़ा हुआ रहेगा और मैकेनिकल के भी हो सकते हैं। तो जिन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड जिनका सिविल और मैक है तो वो अभी से ही लग जाए। जो भी आपका सिलेबस है जनरली और सभी एग्जामों में सेंट्रल लेवल पे मोटा मोटी वही सिलेबस यहाँ पे भी रहेगा। तो आप इंतज़ार मत कीजिए, तैयारी में लग जाइए अभी से। तो ये था। और साथ में यहाँ पर न्यूज़ दिया गया राज्य में कर्मियों को डीए तीन प्रतिशत बढ़ा। तो ये तो जो जॉब में ऑलरेडी है उनको लिए है, स्टूडेंट के लिए फ़िलहाल के लिए नहीं है। अब जब ज्वाइन कीजिएगा तो आपके लिए भी वो इम्पोर्टेंट हो जाएगा। तो मैं इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूँ। अगर और कोई इन्फॉर्मेशन निकल के आती है तो मैं आपको तुरंत ही, हालांकि ये इन्फॉर्मेशन करने में थोड़ा एक दिन मैं लेट हो गया, कुछ निजी कारणों से व्यस्त था। तो इसको देखिए अच्छे से, और कहीं से और इन्फॉर्मेशन मिलता है आपको इससे जुड़ी हुई बातों को लेके कि कब ये वैकेंसी आ रही है, तो आ, कमेंट करके मुझे बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे जुड़ी हुई इस तरह बिहार में जो भी है या अदर राज्य में जो भी है मैं उसको अब तक जल्द से जल्द पहुंचाने की कोशिश करूंगा, ताकि किसी भी तरह से आपको किसी प्रकार की असुविधा ना हो और कोई वैकेंसी आप छूटे नहीं, चाहे वो पाँच सीट हो चाहे वो पाँच हज़ार सीट हो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसी के साथ मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। आप सभी को ऑल द बेस्ट, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। धन्यवाद, thank you.